ये सुनिश्चित कर ले कि प्रिंटर ओन है और कम्प्यूटर से कनेक्टेड है अब स्कैनर कवर खोलिए जिस डॉक्यूमेंट को स्कैन करना हो उसे स्कैनिंग बेड पे इस तरह रखें कि उसके सिरे स्कैनिंग बेड के दाएकोनों से बराबर मिल जाएं अब स्कैनर लिड बन कर दें HP DeskJet आइकॉन को डबल क्लिक करें खुले हुए पैनल पे Scan a Document or Photo वाला आप्शन क्लिक कीजिए इस पैनल की बाई और प्री सेट्स उपलब्ध है Document to File आप्शन चुनिए पैनल के दाई हिस्से से आप Scan Area का आकार चुन सकते हैं इस डेमो में ड्रॉपडाउन आप्शन से हम Entire Scan Area चुनते हैं अब Resolution चुनिए हम इसे 100 DPI पे सेट करते हैं अब Advanced Settings क्लिक कीजिए Destination Tab क्लिक और सिलेक कीजिए Browse पे क्लिक कीजिए File Save करने का Location चुनिए इस डेमो में हम Desktop चूज करते हैं OK पे क्लिक कीजिए After Scan section में Do Nothing वाला आप्शन चुनिए OK पे क्लिक कीजिए ये सुनिश्चित कर ले कि आपने Show Scan Preview आप्शन चेक किया है अब Scan पे क्लिक कीजिए Preview दिखने पर Mouse Cursor की मदद से सीरों को ड्रैग करते हुए Scan Area का कर सेट कीजिए Brightness Slider से Brightness Adjust कीजिए Contrast Slider से Contrast Adjust कीजिए Preview ठीक लगने पर Save पे क्लिक कीजिए File को नाम देकर उसे Save करने का Location चुनिए अब Save पे क्लिक कीजिए और फिर Done पे पे क्लिक कीजिए पे क्लिक कीजिए